गुड मॉर्निंग दोस्तों।
हम पकड़ेंगे।
तुम पकड़ो नहीं, गुड मॉर्निंग बोलो ना। ये मॉर्निंग का है, सवेरे मैं झाड़ू वगैरह लगा के फिर उसके बाद से जो मॉर्निंग रूटीन होती है वो आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। मॉर्निंग में उठते ही झाड़ू वगैरह लगाना होता है, ये तो सबके घर में होता है, इसी से तो लक्ष्मी जी आती हैं, ये मेन काम होता है सबके घरों का। तो ये मैं झाड़ू वगैरह करके उसके बाद से मैं आज जल्दी खाना बनाऊंगी, तो फिर उसकी तैयारी करूँगी। और ये मैं मॉर्निंग का चाय लेके आई हूँ। चाय के साथ साथ ये है मेरा बथुए का साग, इसको तोड़ना है मुझे। और ये जो मेरी चाय है उसमें चीनी डालना भूल गई <laughs> तो मैं फिर चीनी डाल के लेके आई हूँ और इसको पीऊँगी। फेस कल जो मैं लगाई थी पैक, उसकी वजह से बहुत क्लीन दिख रहा है मेरा फेस। ये स्कैल्प पता नहीं क्यों मेरा दिखने लग गया, पहले नहीं ऐसा होता था, बाल झड़ने की वजह से शायद हो रहा है। वैसे ममा अर्थ ऑयल बहुत सुन रही हूँ, अब मेरे को भी लग रहा है कि थोड़ा मंगा के उसको चेक किया जाए। वैसे मेरी भाभी ओनियन ऑयल बना के खुद दी हैं, उसको भी मैं ट्राई करती रहती हूँ। तो आज है वेडनेसडे और मेरे बालों में बहुत रूसी पड़ गई थी, तो इसलिए मैंने, मेरे पास दही नहीं थी, नींबू था जो है घर में उसी को यूज़ किया जाए, तो इसलिए मैं नींबू उठाई और तुरंत ही अपने बालों के स्कैल्प पे तुरंत ही रगड़ने लगी। जितने भी ये रूसी थी जहाँ जहाँ, मैं खूब अच्छी तरीके से उसको रगड़ ली। ये मैं शादी के बहुत पहले से करती हूँ और बहुत ही इफ़ेक्टिव है, ये सबको पता होगा I think. और लेकिन जलता बहुत ज़्यादा है, बहुत तेज़ जलता है ये। तो मेरे तो रूसी तुरंत गायब हो जाते थे, तो मैं इसको ही यूज़ करती थी हमेशा। जब रूसी मेरी होती थी, ठंड में दो एक बार तो लग ही जाता था। तो इसको मैं अच्छे से पूरे स्केल पे रूसी सारा मैं जल्दी जल्दी <laughs> ये मैं कर दी हूँ वीडियो कि आप लोग को बोरिंग ना हो। तो अच्छे से पूरे स्केल, ये सारे स्केल में लगाने के बाद मैं इसको एक घंटा ऐसे ही छोड़ दूँगी। एक घंटा छोड़ने के बाद ये थोड़ा अपना असर दिखा देगा, तो उसके बाद से मैं ऑयलिंग करूँगी। तो ये जो नींबू है सबसे बेस्ट होता है रूसी के लिए, आप सभी यूज कीजिएगा।
थोड़ा सा भाई बच गया है तो फिर फेस पे भी हो ही जाए।
ये थोड़ा बहुत नींबू जो बचा है वो मैं अपने फेस पे यूज़ कर ले रही हूँ, फेस को रगड़ ले रही हूँ उसी से। तो फेस के लिए भी नींबू बहुत अच्छा होता है, उसकी गंदगी वगैरह को साफ़ करता है। तो जो बालों से बच गया <laughs> वो थोड़ा बहुत हल्का सा मैं अपने फेस पे यूज कर लूँगी।
तो ये मैं थोड़ा सा इसको ऐसे रगड़ के साफ़ कर रही हूँ। और इस, ये इतना पोर्शन ना जो है ओठ के साइड में और नोज़ के पास और लिप्स वगैरह बहुत ठंड में काले हो जाते हैं तो इसलिए नींबू ही थोड़ा सा होता है जो मतलब इस स्मेल को काट देता है। तो नींबू जो थोड़ा सा था मैं उसको ला के थोड़ा सा इससे अपना फेस के ऊपर रब कर ले रही हूँ तो जिससे थोड़ा मैल वगैरह हो तो कट जाएगा अच्छी तरीके से। और उसके बाद से मैं ये मैं सब्ज़ी में काट रही थी तो ज़्यादा लग रहा था मुझे तो आधा टमाटर मैं रख दी। मैंने सोचा चलो खा भी लूँगी और लगा भी लूँगी, लेकिन नहीं खाऊँगी नहीं। ये पूरा आज फेस पे ही मैं लगाऊँगी। थोड़ा थोड़ा जो रोम छिद्र होते हैं फेस पे कभी कभी इंसान के मतलब दिखाई देने लगते हैं तो उसको कवर करने के लिए टमाटर बहुत अच्छा है, बेस्ट है, क्योंकि मैं शादी से पहले भी इसको यूज़ की हूँ और इफ़ेक्टिव है। तो इसलिए मैं फिर से टाइम आज निकाल के, फ़र्स्ट टाइम निकाल के मैं ये फेस पे अपने कर रही हूँ। वैसे तो शादी के बाद बहुत ही इंसान बिज़ी हो जाता है, लेकिन अपने लिए ना हमेशा टाइम ज़रूर निकालना चाहिए, क्योंकि कोई अपना ध्यान नहीं देने वाला है, तो इसलिए अपना ध्यान तो खुद ही रखना पड़ता है। तो प्लीज़ सभी लेडीज़ों से मेरी ये मतलब है कि प्लीज़ अपने ऊपर भी ध्यान दीजिए, जैसे आप सबका ध्यान देती हैं अपने ऊपर भी थोड़ा ध्यान दीजिए। और ज़्यादा कुछ बाहर का नहीं, कम से कम घर की ही चीज़ों से आप बहुत अच्छी बन सकती हैं। ये टमाटर का जो बीज के गुद्दे होते हैं उसको मैं थोड़ा सा अपने हाथों से प्रेस करके दबा के उसका थोड़ा सा गुद्दा निकाल दे रही हूँ, जिससे फेस पे उसका असर अच्छे से जाए। तो मैं उसको अच्छे तरीके से करने के बाद अपने फेस पे थोड़ा रब कर रही हूँ, जिससे फेस क्लीन अच्छे से मतलब उस पर उसका असर आए और साफ़ हो जाए। उसके बाद से मैं मेरे बाल एक घंटे के बाद मैं थोड़ा सा इसको मैंने कहा लाओ ऑयलिंग कर देते हैं, फिर मैं बाल धोऊँ। तो उसके बाद से मैं ऑयलिंग के लिए ऑयल ले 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 रही हूँ। ये ऑनियन ऑयल है थोड़ा, ये ऑनियन ऑयल मैं घर पे बना हुआ है। और आप लोग बता आप लोग नारियल का तेल भी मतलब यूज कर सकते हैं, तो नारियल का तेल भी आप लोग लगा सकते हैं। तो ये तो मैं ऑनियन ऑयल ली हूँ जो घर पे बना हुआ है, तो उसको मैं लगाने जा रही हूँ अपने बालों पे। तो एक घंटा मतलब हो जाने के बाद ही मतलब ऑयल मतलब ऑयलिंग करें सर में, क्योंकि आप नींबू लगाए हैं तो उसका असर थोड़ा होने चाहिए, उसके बाद से ही ऑयलिंग करें। तो एक घंटा बाद मैं अपने बालों में ऑयलिंग कर रही हूँ।
तो उसके बाद ऑयलिंग अच्छी तरीके से स्कैल्प में कर, करके फिर उसके बाद से उसको हेड मसाज खूब अच्छे से दे के उसके बाद से जड़, बाल, बालों के जड़ों में खूब अच्छे से देखिए कितने अच्छी तरीके से जड़ों में मैं लगा सब कुछ करने के बाद मैं जा रही हूँ अब नहाने, नहा के आऊँगी तो उसके बाद से मुझे बड़ी ज़ोरों की लग गई भूख तो मैं थोड़ी पेट पूजा कर लूँ। मैंने आज बनाया थोड़ा निमोना, थोड़ा साग, थोड़ा दाल, रोटी और ये है मूली। देसी स्टाइल। भाई मैं, मुझे उस तरह से <laughs> नहीं ऐसे ही अच्छा लगता है खाना मतलब दोनों तरीके से अच्छा लगता है तो कोई टोके ना। तो भाई धूप तो बनती है तो इसलिए मैं छत पे चली आई और छत पे मैं और मेरा बेटा दोनों लोग आके इंजॉय कर रहे हैं धूप में। उसके बाद से ये हम लोग थोड़ी देर तक इंजॉय करेंगे धूप का, उसके बाद से जाएंगे नीचे। और देखिए हमको प्यारू कर रहे हैं ये, <laughs> कह रहे हैं मम्मा फूल में पानी डाल दो। आ, दो तीन दिन हो गया फूल में पानी भी नहीं डाले हम लोग, तो इसलिए माँ बेटा अब चल रहे हैं फूल में पानी डालेंगे। वैसे तो बहुत अच्छी ठंड कट रही है, चलिए दिसंबर तो बहुत अच्छा कट गया, थोड़ा बहुत मतलब ऐसा हुआ कि धूप नहीं हुआ, बाकी टाइम पे धूप तो हो ही रही है। और बस जनवरी देखना है कैसा कटने वाला है। और इस साल तो अच्छी खासी धूप भी हो रही है, चलो उतनी ज़्यादा नहीं कुछ है। ये मेरे फूलों का व्यू देखिए। ये एक मैं वहाँ से प्लांट लेकर आई थी, रास्ते में एक जगह पेड़ था तो मैं एक अंकल को बोली अंकल ज़रा मेरे को तोड़ के इसका डंठल दे दो आप, तो उन्होंने बहुत अच्छे थे, उन्होंने तोड़ के तुरंत दे दिया मेरे को। और मैं ले आके लगाई हूँ, शायद ये जैस्मिन है, उसमें वाइट तरह के खिलते हैं और येलो येलो बीच में रहता है, तो बहुत प्यारा लगता है। तो मुझे बहुत काफ़ी टाइम से बहुत अच्छा लगता था, तो मैं उनसे मांगी तो तोड़ के दे दिया। अब देखिए लगाई हूँ, ग्रो करता है या नहीं। दोपहर में लग जाती है थोड़ी छोटी छोटी भूख सबको, या तो फ्रूट खाओ या तो कुछ। तो मैं जा रही हूँ गाजर खाने, फ्रूट हो गया ख़त्म, तो गाजर अब मैं उसको छील के उसके बाद से उसमें सॉल्ट वगैरह डाल के गाजर खाऊंगी। गाजर वैसे बहुत अच्छा होता है, आँखों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो जब तक सीज़न रहे तो प्लीज़ सब लोग सीज़न की चीज़ें ज़रूर खाया करें। सीज़न की चीज़ें ये होती हैं कि फ़्रेश मिलती हैं और सही मिलती हैं, और बिना सीज़न के खाने से फ्रेश भी नहीं होती है, महंगी भी मिलती है। तो सीज़न की चीज़ें तो ज़रूर खानी चाहिए।
किचन वगैरह क्लीन कर चुकी हूँ, बर्तन वर्तन धुल चुकी हूँ। चलिए खाते हैं गाजर। सीजन की जो भी चीज़ें आती हैं वो हर इंसान को खानी चाहिए। सीजन की चीज़ें ये होती है फ्रेश होती हैं पहली बात, और सब में अलग अलग विटामिन्स और अलग अलग गुण होते हैं। तो सीजन की चीज़ें ज़रूर सब लोग खाया कीजिए। एक तो सीजन में लेने से सस्ता मिलता है, बाद में लेंगे तो महंगा भी मिल जाता है, और दूसरी बात फ्रेश नहीं रहता है। तो सीजन जो जो जिस चीज़ का सीजन हो उस उस चीज़ में आप लोग ज़रूर वो चीज़ खाया कीजिए।
बोलो।
गुड इवनिंग दोस्तों, ये मैं थोड़ा सा जा रही हूँ दीपक जलाने।
करेंगे।
और टीका लगा दें,
यहाँ से लगाओ, यहाँ से लगाओ।
वहाँ से लगा दें। कहाँ चढ़े हो? भगवान जी के ऊपर नहीं जाते हैं, भगवान जी पाप दे देते हैं। उतरो उतरो उतरो। उनका दीपक जला लिए हैं, जा रही हूँ मैं चाय पीने। आप सब भी आइए, मेरी चाय पक्की हो गई है रेडी। अब ये हम लोग चाय मतलब पीने जा रहे हैं और <laughs> बेटा मेरा चाय बिस्किट खाएगा। तो प्लीज़ अगर जो मेरे चैनल अच्छी लगे आपको तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मेरी यही कामना है। बाय।